हंगामे की भेट चड़ा मौनसून सत्र का पहला दिन संसत के दोनों सद्मों की कारेवाही कल तक के लिए की गई सतागे फोन टैपिंग मामले पर संसत में हंगामा केंद्रियम मंत्री अश्वीडी ने आरोपो को बताया गलत आयाईटी कानपुर ने किया दावा कोरोना की तीसरी लहर में होगी कम खतरनाक स्थिती अक्टूबर नवंबर तक आने की संभावना कि एंपी के ग्रहमत्री ने कोरोना हालातों पर दी जौनकारी कहा एंपी में इस वक्त राहत की स्थिती भुपाल में निशुलक एंबुलेंस सेवा का किया गया शुभारम कायस्त समाच को समर्पित की गई एंबुलेंस नमस्कार मद्द्रदेश के खबरों में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अनुश्का से ग्रह मंत्री नुटर मिश्ट्रा ने मद्द्रदेश के कोरोना हालातों पर जौनकारी दी है उन्होंने बताया कि कोरोना को लेकर इस वक्त एंपी में राहत के स्थिती है ग्रह मंत्री ने बताया कि ना केवल आठ केस सामने आये हैं बलकि 27 लोग स्वास्त होकर वापस घर जा चुके हैं फिलाल मर्द प्रदेश में अब केवल 194 बे एक्टिव केस बचे हैं रोजाना सतर हजार टेस्ट के जा रहे हैं वही ग्रह मंत्री ने कई और मुदों पर भी बयान दिया उन्होंने किसानों से लेकर कमल नात के ट्वीट पर भी अपनी राय रखी साथी नवजोत सिंग सिद्दू के पंजाब कॉंग्रेस का दक्ष बनने पर भी उन्होंने निशान असाधा है देखो ये तीसरी लहर का शब्द का प्रियोंग जिसने भी किया हो वह अच्छा नहीं है कौन चाहता है कि तीसरी लहरा है हमने पहली और दूसरी लहर की पीड़ा भोगी है उसका दंस सहा है राजनीती करने के लिए कांग्रेस को और भी तो फोरम है ना कैसी राजनीती करती है कि तीसरी लहर का इंतिजार कर रहे हैं एक उनका नेता कब्रिस्तान पे जाके मुर्दों से बात करने लगता है कभी एक लाग से ऊपर मौतें हो जाती है तो लासों की राजनीती होती है यह तरीका गलत है कांग्रेस का मैं अच्छा नहीं मानता इस उनकी पार्टी का आंतरिक मामला है वैसे तो लेकिन एक बात जरूर समझ में आई जिस व्यक्ती ने पपू शब्द की उत्पत्ती की हो जिसने कांग्रेस को मुन्नी से भी ज़्यादा बदनाम कहा हो उस व्यक्ती को कांग्रेस का प्रदेश का अध्यक्ष बनाए तो ठोको ताली तो कहना पड़ेगी कांग्रेस के लोगों से कि अब तो ठोको ताली वही इसी खबर पर तमाम जौनकारी देने के लिए हमारे MP हेड धर्मेंद हमाई साथ जोड़ चुके है प्रवास के बाद लोटकर नरत्मिश्रा बोपाल पहुंचे और उन्होंने जो बजिस्टर का बयान दिया है बोपाल में ही नहीं मद्यपरदेश पूरे कोरोना पर लगाम कस ली गई है बहुत हद का काफी हद तक लोगों को जो डॉक्टर सुनको सफलता मिली है कोरोना पर काबू पाने के लिए जो आंकले बताए गए हैं जिससरे की कुष्टी की जा रही है डॉक्टरों के दोरा और आजिकता नरत्मिश्रा ने भी इस पर मोहर लगा दिये कि कोरोना पर फिरहाल उसकी इससे निपटने के लिए मत्यपर सरकार पूरी तरटयार और पूरी तरशुष्ट पर फिलाल काबू पा लिया गया है पुछे तब नर्तमिस्रा ने ये भी कहा कि जितरे से कॉंग्रेस को उन्हें खासकर घेरा आए कि कॉंग्रेस जो है कोरोना पर हुई मौतों पर भी सियासत कर रही है लाशों को पर सियासत कर रही है उन्हों ने ये भी कहा कि कमलनाथ की बात पर गौल कर रहे तो कमलनाथ जो ह उन्होंने लगातार इसाले लगातार किसानों साथ रगा किया है, और वह कर्जक्राइब किसानों नहीं नहीं किया, कि नोजो सिंग सिद्धू जो है वो प्रदेश के अद्रश बनाए जा रहा है पंजाब से लेकिन गौर करें तो जो राजियू गांदी से वह हमेशा युवाओं को बढ़ावा देने की बात करते हैं लेकिन कॉंग्रेज जो इसके विपरीज दिशा में चल रही है और राजि को बता रहे थे जहां पर ग्रेमर्ट्री ने आज पत्रकारों से बाचीत की जहां विभन मुद्दों पर उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया दी है वही भारतिय कायस्त सेना द्वारा भोपाल कायस्त समाज को निश्युलक एंबुलेंस सेवा का शुभारबाच किया गया है मुख्य अतिती मनोज शिर्वास्ताव सेवा निवरत्र अपर मुख्य सचिव ने एंबुलेंस कायश्ट समाज को समर्पित की है इस मौके पर उन्हों ने कहा कि कोरोना काल के दौरान समाज के लोगों को एंबुलेंस और चिकेटसा सोविधा की जरूरत को देखते हुए भुपाल में यह सेवा शिरू की गई है बहुत जल्द ही प्रदेश के 18 जिलो में निशुलक एंबुलेंस सेवा की शिरुवात की जाएगी साथ ही मुक्त वाहनों को भी प्रात्मिक्ता दी जाएगी ताकि आने वाली विपदा के समय में समाज के लोगों को परिश्वानियों का सामना ना करना पड़े वही सी खबर पर तमाम जान कारी देने के लिए हमारे बीरो हैड धर्मेंदर हमाई साथ बने हुए तो धर्मेंदर आज निश्वल को अभी सेवा का शुभरम किया गया है जहां काय्स समाज को अमबलस समर्पित की गई है क्या को जान कारी है अजु बिलकुल भारती यह कायं काय का सेना जो है उसमें करोलना कारिकर इस समय ऑपदा बालाद देखें हैं पूरे मत्रदेश के देश के उसको लेकर भारती सेना ने मत्रदेश में एक एम्बूलेंस जो है वो सेवा बाहल की है और उन्होंने इस मोक्या पर बनो शिरवास्तों जो की पूरो आधिकारी रह चुके हैं उनको बुलाकर उन्होंने उसका बहुत हर काम में जो देश को जागरूख करने के लिए या समाज से वागली ततपर रहते हैं लेकिन इन्होंने एंबुलेंस पर जो भेट की है एक बड़ा उधारन पेश किया है कि इस वक्त वाकई जो कोरोना काल जैसी दीशन महामारी से जूजा है पूरा देश पूरा जो संकर्था जो अबर कर सामने आ रहा था उससे निपटने के लिए फिलाल इन्होंने एक एंबुलेस अभी जो है वो आज इन्होंने शुभाराम किया इसका और जल्द ही 18 जिलों में भी इसका शुभाराम करवाईंगे इस तरीके से आपने जो आनकारी दी कि आज भोपा जो पिछले वर्ग के जिले हैं जिनमें अली राजपूर जाबुगा रत्लाम जैसे जो इलाके जहां पर आतानी से एंबुलेस विजाय मुहया नहीं हो पाती है एक्सवार्ट एक्स नहीं पाहुँच पाती है और भारती कायक सेना जो है इनी जिनों को पहले फोकस कर रही ह ताकि जो पिछले इलाके के लोगें जो पिछले वर्ग के लोगें उनको ज़्यादा इस चीज तर लाब मिल सके इनी बात को ध्यान में रखते हुए पहले जो बैकवार्ट एरिया के जिले हैं उनको फोकस किया जा रहा है जिस तरीके से आज कारिक्रम आयोजित किया गया जहां पर आज सेवा निवरत्र अपर मुख्य सचिव भी पहुंचे हुए थे ऐसे में कारिक्रम में और कौन-कौन से अतिती शामिल हुए थे देखे अपर मुख्य सचिव के अलावा जो भी गणमाने नागरिक्ष थे विजाएक महों से वहां पहुंचने वाले थे लेकिन वो अपने निजी कारणों के निजी कारणों को चलते महां पहुंचने शाते इसके लावा कायस समाज उथा उसका फुचू मुबला पढ़ा स हंसे भागीदार बनना चाह रहे थे जनता की सेवा के लिए तो बस्कित तो बहुत सारे लोग से लिए खासकर बोलोग मौजूद थे जिन्हों ने इसने अपना सहीरोग प्रजान किया है और यह एंबुलेंस जो है यह किसी तरह जनता जनारदन के काम आसके इसके लिए जोहांकारी के लिए तो बोपाल से इस वक्त हम आपको बड़ी खबर बता रहे थे जहां कायस्त समाज को आज अबुलेंस समर्पित कर दी गई है आपको बता दे कि इनिश्वल एंबुलेंस की सेवा आज से शुरू कर दी गई है धार जिले के टांडा अथाना पोलिस ने ये जामदा भूतिया के गैंग लीडर मास्टर माइंड कुख्यात बदमाश साथ हजार के इनामी गुरू सरपंश को मुख्बिर की सूचना के अधार पर गिरफतार कर लिगा धार एसपी आदित प्रताप सिंग पत्रकार वारता में उन्होंने इसी जूहनकारी दी अपको बता दे कि धार एसपी आदित प्रताप सिंग ने बताया कि मुख्बिर से टांडा पोलिस को कुख्यात इनामी बदमाश गुरू सरपंश के बारे में सूचना मिली थी सूचना के आधार पर टांडा पुलिस ने घेरा बंदी की जिसके बाद आरोपी को गिरफतार कर लिया गया आपको बता दे कि आरोपी को गिरफतार करने में कड़ी मशक्कत का पुलिस को सामना भी करना पड़ा फिलहाला आरोपी के कबजे से बारा बोर का तमंचो और दो जिन्दा कार्टूस को बरामत कर लिया गया है 60,000 का इनामी पकड़ा है जो जामदा भूतिया गैन का सरगना है इसका नाम भूरू पिता ठाकरिया है और ये उस गाउं का सरपंच भी है और करीब 11 मामले में फरार था और इसके 60,000 रुपे का इनाम था और इसकी खास बात ये थी कि ये पूरे गैंग का फिनैंसर लैनर इस तरह के रोल में रहता था इन दौर की बार दंगा थाना पुलिस को बड़ी सफलता हासिल हुई है अब को बता दे कि पुलिस ने मुक्विर की सूचना के अधार पर दो आरूवियों को गिरफतार किया है जिनके पास से बड़ी मात्रा में अवैद शराब को भी बरामत किया गया है वही जो शराब बरामत की गई है उस अवैद शराब की कीमत लगभग साथ लाक रुपे बताई जा रही है तरसल इन दौर बार गंगा थाना पुलिस को सूचना मिली थी कि दो युवा को ऑक्सीजन वाहन में शराब की तसकरी कर रही है जिसके बाद ये कारिवाही की गई फिलहाल पुलिस इस बात का भी पता लगा रही है कि आरोपियों ने ऑक्सीजन वाहन के नाम पर कितनी बार तसकरी की है तो इंदौर पुलिस को आज एक बड़ी सफलता हासल हुई जहां पुलिस ने मुक्बिर की सूचना के आधार पर दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया सबसे हैरानी की बात या है कि दोनों तसकर ऑक्सीजन वाहन में शराब की तसकरी किया करते थे फिलाल दोनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है साथी बाकी के सुरांग खगाले में जूटी हुई है साथी पुलिस इस बात का भी पता लगा रही है कि अक्सीजन वाहन के जरिये इन दोनों आरोपियों ने कहां-कहां शराब की सप्लाई की है हाँ आज ये थाना बाणगंगा दवारा आपकारी अधिनीम कंतर रतकारवाई की है और जिसमें कुल बावन पेटी अंगरेजी शिराब की पकड़ाई है ये आज दोपहर में करीब 11-12 बजे पुलिस को सूचना मिली थी कि टिग्रिया बाश्या रोड पे एक महिंद्रा पिक पे कारवाई कर इस महेंद्रा पिक अप को पकड़ा जिसमें मेडिकल ऑक्सिजन लिखा हुआ था और इसको जब तलाश ही ली इसमें तो इसमें करीब 52 पेटियां शराब की मिली जिसमें रॉयल स्टेक की 45 पेटियां हैं और ब्लेंडर स्प्राइट की चार हैं और तीन पे किया लेकिन वो तोड़ने में सफल ना हो सके और वो मौके से फरार हो गए वहीं जब बैंक के करमचारियों ने एटियम मशीन को खुला देखा तो ततकाल पुलिस को पूरे मामली की जौनकारी दी घटना के बाद पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुचे अब पुलिस बैंक ओफ महरास्ट्र के एटियम पर अग्याद बदमाशों ने पहुच कर एटियम मशीन को तोड़ कर ले जौने का प्रियास किया लेकिन जब वो मशीन तोड़ने में सफल ना हो सके तो मौके से फरार हो गए तो इंदोर से ये मामला सामने आया है जहां पुलिस थाना ज को मामले की सूचना हुई तो ततकाल पुलिस को पूरे मामले की जौनकारी दी गई जिसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुचकर परताल शुरू कर दी है फिलाहल एटियम में लगे कैमरे के अधार पर अपरादियों को पकड़ने की कोशिश की जौरही है इन दौर के सदर बाजार शेत्र में विद्दत मंडल के करमचवारी के साथ मारपीट का मामला सामने आया है जिसके बाद फिलिस ने घायल करमचवारी की शिकायत के अधार पर मामला दर्चकर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है घटना सदर बाजार थाना शेत्र के सुभाज चौक विद्दत मंडल की बताई जो रही है जहां लाइन मैन दीपक रात को ड्यूटी पर था तबी सदर बाजार शेत्र के रहने वाले अंबाराम के घर की लाइट चली गई तो उन्होंने फोन कर मामले की शिकायत दर्च कर आई जिसे लाइन मैन ने तुरन ठीक कर दिया लेकिन कुछ दिर बाद फिर से उसी घर की लाइट चली गई जिसके बाद अंबाराम ने फोन पर धंकी देते हुए विवाद शुरू कर दिया देखते ही देखते हैं अंबाराम पक्ष के लोगों ने लाइन मैन दीपक की पिटाई शुरू कर दी मामले में पुलिस ने लाइन मैन की शिकायत के आधार पर मामला दर्च कर लिया है और आरोपियों की तलाश की जा रही है अधिक पास पेक जंडी रहती है सुरेज कटी है जी जिवी खराब वगई ती तो दो यहां के लाइन मैन है जीपक कटी की समधाए के उनको बलाया था विजवी किक करने के दोराल मुवाईन के उपर कुछ दारीगरों लोगया दारीगरों लोगया गारों पक्षों के इन दोर में बीते दोनों नाबालिक छात्र पर अफरन का मामला दर्च कराये गया था दरसल एक तेरा वर्षी नौवी की छात्रा को बारवी में पढ़ने वाले सत्रा वर्षी छात्र ने अफरत कर लिया था इसके बाद लड़के की गुमशुदगी का मामला तुकोगंज कर लिया गया दरसल सत्य साही स्कूल में पढ़ने वाले 13 साल की मासूम ने जब अपने परिजनों को अपने गुम होने की कहानी बताई तो सब के होश उड़ गये क्योंकि गुम हुई बेटी ने परिजनों को बताया कि उसका अफरन किया था ना कि वो अपनी मर्जी से अपराद में बदल गया है वही एमाईजी थाना प्रभारी विनोद दिक्षित ने बताया कि आरोपी नाबालिक छात्र पर अफरन का प्रक्रण फिलाल दर्च कर लिया गया और उस पर कानूनी प्रक्रिया के तहत कारिवाई की ज़ौ रही है रीवा के सिटी कोतवाली थाना अंतरगर्त निपानिया में बच्चों के विवाद में दो परिवार आमने सामने आ गए बता दे कि बच्चों को दिये गए 20 रोपियों ने के बीच दो परिवारों में विवाद हो गया वहीं विवाद में गोली बारी शुरू हो गई जिसके बाद मौके पर एक युवक के कमर और पैर पर गोली लग गई वहीं घायल को ततकाल संजे गांधी हस्पिताल में भड़ती कराए गया फिलाल मौके पर पहुची पुलिस ने मामले की पड़ताल शुरू कर दी है इन दौर सहित देश के कोरोना महामारी के कारण सभी वर्गों को कही ना कही छती पहुची है ऐसी छती पूर्ती के लिए अब केंदर सरकार की योजना के तहट इन दौर में जो बच्चे अपने अभिवावकों को खोच चुके हैं उनकी सिक्षा को ध्यान में रखते हुए उन्हें निस्वलक शिक्षा मिल सके ऐसे प्रियास किये जा रही है इसी कड़ी में 235 बच्चों को निस्वलक सिक्षा के प्रमाण पत्र भी वित्रित किये गए हैं क्या है पूरा मामला आईए आपको दिखाते हैं हमारी इस खास रपोर्ट में इन दोर में महमारी की दूसरी लहर मानवजाती के लिए काफी नुकसान दे साबित हुई है इसी के चलते महमारी के दौरान कई बच्चों के सर से उनके माबाप का साया हडग गया और अब उनके लिए सबसे बड़ी समस्या सिक्षा की है जिसके बाद केंद्र सरकार वराज सरकार द्वारा सराहनी अपहल करते हुए इन बच्चों के लिए निशलक शिक्षा नीती का निर्मान किया गया जिसके तहर इन दौश शहर में सांसद शंकर लालवानी ने सांसद सेवा संकल्प ओनलाइन अप्लिकेशन तैयार की और इस अप्लिकेशन के माध्यम से तकरीबन 550 बच्चों का रजिस्ट्रेशन किया गया और देश शाम लगबग 235 बच्चों को रजिस्ट्रेशन के मताबिक निशलक शिक्षा के प्रमाल पत्र बाटे गए यह बच्चे अब स्कूल में निशलक शिक्षा को प्राप्त करेंगे वही सांसत स्यंकर लालवानिक ने मीडिया से चर्चा में बताया कि शहर के कई सामाजिक संगठन इस पर सही योग कर रहे हैं और करीब 95 स्कूलों से भी चर्चा की गई है उनका कहना है कि वह बच्चों को अलग-अलग प्रतिशत के हिसाब से निशलक सिक्षा देंगे लेकिन बागी बच्चे प्रतिशत की फीस भरने के लिए भी सामाजिक संगठन आगे आए हैं और उन्ही के माध्यम से अब इन बच्चों की फीस भरी जाएगी वही कई समाजिक संगठन स्कूल की फीस के साथ-साथ किताब कौपी सहित अन्य सामग्रिया भी देने को तैयार हो गए हैं इसी के साथ उच्चि सिक्षा के छात्रों के भी रेजिस्ट्रेशन आप्लिकेशन के माध्यम से किये जा रही हैं जिसमें 175 छात्र के अब तक आवेदन आ चुकी हैं और उनके लिए भी आने वाले दिनों में कॉलेजों से बात की जाएगी और उन्हें प्रवेशन शिल्क दिलाया जाएगा जो इसकूल आया थे पिक्चानू स्कूल है इंदोर में जिन से जिसमें ये बच्चे पढ़ रहे हैं और जो अप्लिकेशन आई है उसका अलग है अभी तक पिक्चानू स्कूल वालों से हमारी बात वी हमने स्कूल में पत्रत दिया था उन्होंने कुछ के करा कुछ अपनी कर रहे हैं और इसमें हमारे जो जिलाजी से उसके पूरा सकारत्मक रूप से इसमें जुड़े हुए इस पुन्नी काम में उनका ये बहुत अच्छा सही होगा खेर जो ये निसुलक शिक्षाम नीती बनाई गई है वे काफी सा राहनी है लेकिन इस शिक्षाम नीती के तहट कई तरह के मापडंड भी रखे गई हैं और उन्हीं मापडंडों के कारण कई छात्र इस नीती के क्राइटेरिया में नहीं आ रही हैं जिसके कारण उन्हें निसुलक शिक्षाम का लाव नहीं मिल पा रहा है और इसी कारण से सांसर शंकर लालवानी ने कहा है कि उन्हें भी इस प्रकार से मदद दी जाएगी और सरकार आगे पहल करेगी इसके लिए समाजिक संगठनों से बात की जा रही है आगे आने वाले दिनों में बाकी बचे बच्चों को भी लाब दिया जाएगा और इसी के साथ मदद प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही देश-दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए अब बने रहे ये प्राइम टीवी के साथ झाल में प्राइम धिला आने रहे जाएगा झाल झाल